तो हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे email id kaise banaye. तो चलिए अब ज़्यादा बातें ना करते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो email ID, Gmail ID बनाने के लिए आपको जाना है आपके फ़ोन के जीमेल में, ठीक है। तो चलिए हम अपने जीमेल में आते हैं और जीमेल में आने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको ऊपर ये जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और जितने भी जीमेल आईडी यहाँ पे आपके फ़ोन में लॉगिन होंगे वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो हमें नया जीमेल आईडी, ठीक है, बनाना है, email id बनाना है। तो हमें क्या करना है, हमें ऐड अनदर अकाउंट पे क्लिक करना है, ठीक है, यहाँ पे। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और यहाँ पे ऊपर आपको गूगल का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो आपको यहाँ पे गूगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद थोड़ा सा लोड लेगा और उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, ठीक है। उसके बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे नीचे देखने को मिलेगा क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन। तो आपको यहाँ पे क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, फॉर my personal use और उसके बाद फॉर वर्क और my business, ठीक है। तो आप वर्क और बिजनेस के लिए जीमेल अकाउंट बनाना चाहते हैं, ईमेल अकाउंट बनाना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करिए, ठीक है। नहीं तो आपको इस पर क्लिक करना है फॉर my personal use पे। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, क्रिएट ए गूगल अकाउंट का, ठीक है। तो अब यहाँ पे बोल रहा है इंटर our name, ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है नाम डालने के लिए। तो चलिए हम अपना नाम डाल देते हैं। तो फर्स्ट नेम में हमारा जो फर्स्ट नेम है उसे डाल देते हैं और उसके बाद नीचे यहाँ पे सरनेम में चलिए हम यहाँ पे कुमार डाल देते हैं। उसके बाद अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे अब आपको क्या करना है, आपका जो डेट ऑफ बर्थ है उसे सेलेक्ट करना है, उसे डालना है और उसके बाद आपका यहाँ पे जो जेंडर है उसे सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ सबसे पहले डाल देते हैं। डे में हम अपना दिन डाल देते हैं और मंथ में अपना महीना और ईयर में अपना साल, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दिए हैं और उसके बाद अब आपको यहाँ पे जेंडर पे क्लिक करना है और जेंडर पे क्लिक करने के बाद चलिए हम यहाँ से अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेते हैं। तो इतना करने के बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो चलिए हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, क्रिएट ए जीमेल एड्रेस का, ठीक है। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे जीमेल का जो एड्रेस है उसे क्रिएट करना है, ठीक है। तो जो भी हम यहाँ पे जीमेल एड्रेस क्रिएट करेंगे वो जीमेल हम डाल के और पासवर्ड डाल के, ठीक है, गूगल अकाउंट में लॉगिन हो पाएंगे, ठीक है, आप समझ रहे होंगे। तो चलिए हम यहाँ पे अपना, ठीक है, जीमेल एड्रेस जो है उसे हम क्रिएट कर लेते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे अपना जो जीमेल का एड्रेस है वो यहाँ पे हम अपने नाम का बना लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे आदित्य, उसके बाद के यू एम, और यहाँ पे हम आगे कुछ लेटर यहाँ पे डाल देते हैं, ठीक है। तो आपको भी कुछ इस तरह से आपका जो जीमेल है, ठीक है, जीमेल का जो एड्रेस है उसे यहाँ पे बना लेना है। उसके बाद अब आपको क्या करना है, अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, ठीक है। तो जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहा है पासवर्ड क्रिएट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे अब चलिए हम अपना पासवर्ड बना लेते हैं, ठीक है। तो पासवर्ड आप यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बना लीजिएगा और पासवर्ड बनाने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो चलिए हम जल्दी से यहाँ पे पासवर्ड बना लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम पासवर्ड क्रिएट कर लिए हैं, पासवर्ड बना लिए हैं और जो पासवर्ड हमने यहाँ पे इंटर किया है उस पासवर्ड को हमने लिख के रख लिया है, ठीक है। आप भी लिख कर रख लीजिएगा ताकि आप भूले नहीं, ठीक है, नहीं तो आप याद कर लीजिएगा। उसके बाद अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो चलिए हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे उसके बाद अब बोल रहा है फ़ोन नंबर ऐड करने के लिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, थोड़ा सा ऊपर आना है और उसके बाद नीचे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, स्किप का और यस का। अगर आप फ़ोन नंबर ऐड करना चाहते हैं तो यस पे क्लिक करिए, अगर ऐड नहीं करना चाहते हैं तो स्किप पे क्लिक करिए, ठीक है। तो हमें फ़ोन नंबर ऐड करना है तो चलिए हम यस पे क्लिक करते हैं। और उसके बाद जैसे ही आप यस पे क्लिक करेंगे हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे हमारा जो जीमेल है वो हमें यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। और अब हमें क्या करना है, अब हमें यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो चलिए हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। और जैसे ही हमने नेक्स्ट पे क्लिक किया उसके बाद हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आया। उसके बाद हम यहाँ पे I agree पे क्लिक करेंगे और जैसे ही आप I agree पे क्लिक करेंगे उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पे लोड होगा और आपका जो जीमेल अकाउंट रेडी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा लोड हो रहा है और उसके बाद देखिए हमारा जो जीमेल अकाउंट है वो यहाँ पे बन चुका है। तो आप इसी तरह से जीमेल अकाउंट बना सकते हैं, जीमेल का जो आईडी है उसे क्रिएट कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो जीमेल अकाउंट है, ठीक है, वो यहाँ पे क्रिएट हो चुका है, बन चुका है, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो बस इस वीडियो में इतना ही। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पर नया है तो प्लीज़।